फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग class 10 Mathematics का chapter 6 Triangles चैप्टर का Exercise 6.3 से क्वेश्चन नंबर 6, 7 और 8 को सॉल्व करेंगे। इससे पहले फ्रेंड्स class 10 Mathematics का बहुत सारे चैप्टर्स को मैंने कंप्लीट करा दिया है। सारे चैप्टर्स का वीडियोस का प्लेलिस्ट का लिंक्स इस वीडियो के नीचे आप लोगों को मिल जाएगा। आप उन लिंक्स के ऊपर क्लिक करके उन सारे वीडियोस को एक एक करके देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल को फॉलो करेंगे तो class 10 Mathematics के लिए आप लोगों को कोई भी एक्स्ट्रा ट्यूशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 6 में बोल रहा है, देखिए in figure 6.37 if triangle ABE is congruent to triangle ACD, show that triangle ADE is similar to triangle ABC। तो अगर यहाँ पर ये जो एक फिगर दिया गया है, अगर इस फिगर में ये दो ट्रायंगल अगर कॉन्ग्रुएंट है तो हमें ये दो ट्रायंगल सिमिलर यहाँ पर शो करना है। ये जो सिंबल है ये सिंबल आपका कॉन्ग्रुएंट का सिंबल होता है और ये जो सिंबल है ये आपका सिमिलर का सिंबल होता है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम लोगों को कॉन्ग्रुएंट और सिमिलर का जो कंसेप्ट है उसको यहाँ पर अच्छी तरह से एक बार समझना पड़ेगा, तब जाके यहाँ पर हम लोग इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से यहाँ पर सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए पहले तो यहाँ पर कॉन्ग्रुएंट और सिमिलर का कंसेप्ट को एक बार और समझ लेते हैं। मान लीजिए फ्रेंड्स हमारे पास दो ट्रायंगल है, मैं यहाँ पर दो ट्रायंगल ड्रॉ कर लेता हूँ। एक ट्रायंगल का नाम मान लीजिए एबीसी है और दूसरा और एक ट्रायंगल मैं यहाँ पर ड्रॉ कर लेता हूँ, ये ट्रायंगल है आपका डीईएफ। अगर यहाँ पर फ्रेंड्स मान लीजिए अगर triangle ABC is congruent to triangle DEF है, triangle ABC is congruent to triangle DEF है, तो इसका मतलब क्या होगा? अगर ABC is congruent to DEF है तब हम लोग कह सकते हैं ये दोनों ट्रायंगल का करस्पॉन्डिंग साइडों का लेंथ इक्वल है। करस्पॉन्डिंग साइडों का लेंथ इक्वल है मतलब AB is equal to D, BC is equal to EF, AC is equal to DF। तो ये प्यार भी हम लोग यहां से भी बना सकते हैं, AB is equal to D, BC is equal to EF और AC is equal to DF। तो ये दो ट्रायंगल अगर कॉन्ग्रुएंट है तो हम लोग यहां पर कह सकते हैं करस्पॉन्डिंग साइडों का लेंथ इक्वल है, मतलब AB is equal to DE, AC is equal to DF और BC is equal to EF।
अगर ये दो ट्रायंगल सिमिलर होते, सिमिलर होते मतलब अगर triangle ABC is similar to triangle DEF होते तब जाके हम लोग क्या कहते, तो अगर ये triangle ABC similar to triangle DEF है तब जाके हम लोग कहेंगे ये दोनों ट्रायंगल का करस्पॉन्डिंग साइडों का रेशियो इक्वल है। करस्पॉन्डिंग साइडों का रेशियो इक्वल है मतलब A B by D is equal to B C by E F is equal to A C by D F. तो अगर ये दो ट्रायंगल सिमिलर है तो हम लोग यहां पर कहेंगे A B by D E is equal to B C by E F is equal to A C by D F. तो ये होता है कॉन्ग्रुएंट और सिमिलर का कंसेप्ट। अभी यहां पर देखिए ये दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट दिया गया है, तो ये दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट दिया गया है तो हम लोग यहां से हम लोग कह सकते हैं इन दोनों ट्रायंगल का करस्पॉन्डिंग साइडों का लेंथ इक्वल होगा, that means A B is equal to A C, B is equal to C D और A is equal to A D होगा। अभी हम लोगों को शो करना क्या है, देखिए हम लोगों को शो करना है triangle A D, triangle A D मतलब ये छोटे वाला triangle is similar to triangle ABC मतलब ये बड़े वाला ट्रायंगल। तो दोनों ट्रायंगल को मैं यहां पर ड्रॉ कर लेता हूं। Triangle A D E is similar to triangle A B C, ये हम लोगों को यहां पर ये हम लोगों को शो करना है। आप कैसे शो करेंगे, देखिए दो ट्रायंगल सिमिलर शो करने के लिए हमारे पास तीन रूल है। एक रूल होता है आपका एंगल एंगल रूल, दूसरा रूल होता है आपका साइड साइड रूल और तीसरा रूल होता है आपका साइड एंगल साइड रूल। अब यहां पर तो एंगल दिया नहीं गया है तो एंगल एंगल रूल हम लोग लगा नहीं सकते। साइडों का लेंथ यहां पर दिया नहीं गया है तो साइड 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 रूल भी हम लोग यहां पर लगा नहीं सकते। अब यहां पर देखिए साइड एंगल साइड रूल हम लोग यहां पर लगा सकते हैं, क्योंकि यहां पर देखिए एंगल ए दोनों ट्रायंगल में कॉमन है, तो एंगल ए मतलब angle D A E is equal to angle B A C हो गया। अभी यहां पर हम लोगों को साइड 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 मतलब A D by A B is equal to A E by A C, ये रेशियो जो है ये हम लोगों को इक्वल शो करना है, तब जाके हम लोग यहाँ पर साइड एंगल साइड प्रॉपर्टी को यूज करके बोल सकते हैं ये दोनों ट्रायंगल आपका सिमिलर है। मेरे ख्याल से कंसेप्ट आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए अभी यहाँ पर सॉल्यूशन शुरू करते हैं। पहले तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे since since triangle A B E is is congruent to triangle A C D, so so corresponding साइडों का लेंथ के लिए मतलब A B A B is equal to A C, B E is equal to B E is equal to B E is equal to C D और A E is equal to A D. ये कैसे हम लोगों ने लिख लिया, ये हम लोगों ने लिखा है बाय बाय CPCT जो हम लोगों को क्लास नाइन में मिला है। अभी यहां पर हम लोग लिखेंगे in In triangle A D E and triangle A B C, इन दोनों ट्रायंगल में देखिए एंगल ए दोनों में कॉमन है, तो in triangle A D E and triangle A B C angle D A E is equal to angle B A C. यहां पर हम लोग लिखेंगे कॉमन एंगल, ये एंगल जो है ये आपका कॉमन है, तो कॉमन एंगल यहां पर हम लोगों ने लिख लिया। अभी यहां पर हम लोगों को शो करना है और एक काम करना है, साइड साइड मतलब A D by A B is equal to A E by A C, यहां पर हम लोगों को शो करना है। शो करना क्या है, मैं यहां पर लिख रहा हूं A D by A B is equal to A E by A C, क्योंकि यहां पर एंगल ए दोनों में कॉमन है, तो ये दो साइड मिलके ही एंगल ए बना रहा है ना, तो हम लोगों को ये रेशियो इक्वल हम लोगों को लाना है। ये A D by A B is equal to A E by A C यहाँ पर हम लोगों को लाना है। अब कैसे लाएंगे देखिए, इन इक्वेशंस को आप देखें, ए बी बाई ए सी, अगर यहां से हम लोग ए बी बाई ए सी करें तो ए बी बाई ए सी क्या होगा, कितना होगा देखिए, A B by A C, A B by A C कितना हो जाएगा, ए बी बाई ए सी हो जाएगा आपका वन। और यहां से देखिए, यहां से A E equal to A D से यहां पर हम लोग क्या कह सकते हैं, यहां से अगर ए ई को हम लोग लेफ्ट साइड में लेके जाएंगे तो A D by A E is equal to क्या हो जाएगा, A D by A E is equal to A D by A E is equal to one हो जाएगा। अब दोनों का लेफ्ट साइड इक्वल है तो दोनों का राइट साइड भी इक्वल होगा, दोनों का सॉरी राइट साइड इक्वल है तो दोनों का लेफ्ट साइड भी इक्वल होगा, दोनों का लेफ्ट साइड इक्वल है मतलब यहां पर हम लोग कह सकते हैं A B by A C is equal to A D by A D by A E. अब यहां पर देखिए हम लोग देखिए ए डी के नीचे ए बी चाहिए तो A D by A B cross कर देंगे और ए को यहां पर ऊपर लेके जाएंगे तो ये लाइन, ये जो लाइन है ये लाइन हमारा मिल जाएगा। तो अभी यहां पर हम लोग क्या करेंगे, अभी यहां पर हम लोग लिखेंगे now now A B is equal to A C, so this implies यहां से हम लोग क्या लिखेंगे, यहां से हम लोग लिखेंगे A B by A C is equal to one, इसको हम लोग इक्वेशन वन नाम दे देंगे। दूसरा इक्वेशन क्या है, दूसरा इक्वेशन है हमारा ए ई बाई ए डी, इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग उल्टा करेंगे, उल्टा करेंगे मतलब ए डी के नीचे ए ई को लेके जाएंगे तो ए डी बाई ए ई करके यहाँ पर कितना मिल रहा है, ए डी बाई ए ई करके हम लोगों को वन मिल रहा है, इसको हम लोग इक्वेशन टू नाम दे देंगे। Therefore by one and two, therefore by one and two we get, by one and two we get A B by A B by A C is equal to A D by A D by A E. पर हमारे हमारे हम, हम, हमारो को क्या चाहिए, A D by A B चाहिए, तो ए डी के नीचे यहाँ पर हम लोग ए बी को लेके जाएंगे तो ए ई को क्रॉस करके यहाँ पर ए सी के ऊपर लेके आएंगे तो A E by A C is equal to A D by क्या हो जाएगा, A D by A B. तो देखिए यहाँ पर ये रेशियो हम लोगों को इक्वल शो करना था, तो हम लोगों को, हम लोगों ने इसको शो कर लिया। अभी यहाँ पर हम लोग बोल देंगे therefore side angle side angle तो यहाँ पर पहले ही शो कर लिया, एंगल इक्वल है। अभी साइड दो साइडों का रेशियो इक्वल है, तो therefore by side angle side rule we can say, we can say therefore by side angle side rule we can say triangle ADE is similar to triangle ABC। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का कंप्लीट सॉल्यूशन, और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर सिक्स का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल रहे हैं देखिए in figure 6.38 altitudes AD and CE of triangle ABC intersect each other at the point P। तो यहाँ पर हम लोगों को एक फिगर दिया गया है, फिगर 6.38, इसके नीचे लिखा गया है। यहाँ पर देखिए हमारे पास दो ऑल्टीट्यूड है, इस ट्रायंगल एबीसी में दो ऑल्टीट्यूड है, एक ऑल्टीट्यूड है आपका एडी और दूसरा ऑल्टीट्यूड है आपका सीई। ऑल्टीट्यूड मतलब परपेंडिकुलर, देखिए एडी ऑल्टीट्यूड है मतलब एडी is perpendicular BC है, और सीई ऑल्टीट्यूड है मतलब सीई is perpendicular AB है, और ये दो ऑल्टीट्यूड जो है ये आपका पी पॉइंट में इंटरसेक्ट कर रहा है। तो अभी हम लोगों को ये चार क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। पहला रोमन वन में हम लोगों को triangle AEP is similar to triangle CDP दिखाना है। तो सारे क्वेश्चन यहाँ पर इजी है, आप लोगों को ध्यान से समझना है, इजी है, जल्दी जल्दी यहाँ पर हम लोग सॉल्व कर लेंगे। चलिए रोमन वन को सॉल्व करते हैं। रोमन वन में यहाँ पर हम लोगों को ये दो ट्रायंगल, ट्रायंगल एईपी, ट्रायंगल देखिए एईपी मतलब ये triangle is similar to triangle CDP. CDP कहाँ पर है देखिए, सीडीपी मतलब ये वाला ट्रायंगल, इन दोनों ट्रायंगल को हम लोगों को सिमिलर दिखाना है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं, लिखेंगे हम लोग क्या देखिए, in triangle, in triangle AEP and triangle CDP and triangle CDP. अब देखिए एईपी ट्रायंगल में देखिए, एईपी ट्रायंगल में देखिए अगर यहाँ पर ये एंगल 90 डिग्री है तो इस तरफ भी 90 डिग्री होगा, ठीक है। तो मतलब in triangle AEP angle AEP 90 degree हो रहा है। सिमिलरली यहाँ पर अगर आप सीडीपी, सीडीपी में जाएंगे तो ये जो एंगल सीडीपी है, एंगल सीडीपी है, ये एंगल भी आपका 90 डिग्री है क्योंकि एडी परपेंडिकुलर है आपका बीसी के ऊपर। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं in triangle AEP and triangle CDP angle AEP is equal to angle CDP is equal to 90 degree. अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है देखिए, ये जो एंगल है एंगल APE और एंगल CPE दोनों इक्वल होगा, क्योंकि दोनों क्या है, वर्टिकली वर्टिकली अपोजिट एंगल है और वर्टिकली अपोजिट एंगल, जैसे कि यहाँ पर अगर मैं दो लाइन ऐसे क्रॉस करूं तो ये एंगल अपोजिट टू ये एंगल, ये दोनों एंगल सिमिलर होते हैं। सिमिलरली ये एंगल is equal to ये एंगल होते हैं। तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं vertically opposite angle APE is equal to angle CPD। तो नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग लिखेंगे angle A angle APE is equal to angle CPD। कैसे हुआ, यहां पर हम लोग लिखेंगे vertically vertically opposite vertically opposite angle. अब यहां पर देखिए दो ट्रायंगल है, मान लीजिए यहां पर हमारे पास एक ट्रायंगल है एबीसी और दूसरा एक ट्रायंगल है मान लीजिए डीईएफ। तो अगर इन दोनों ट्रायंगल का किसी भी दो एंगल इक्वल हो गया, जैसे कि एंगल ए इक्वल टू मान लीजिए एंगल डी है और angle B equal to angle E है, तो अगर दो ट्रायंगल का किसी भी दो एंगल इक्वल हो गया तो तीसरा एंगल अपने आप इक्वल हो जाता है। तीसरा एंगल मतलब angle C is equal to angle F अपने आप इक्वल हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम लोगों ने angle E equal to angle D यहाँ पर दिखा दिया, angle P equal to angle P यहाँ पर APE और एंगल CPD यहाँ पर इक्वल है क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल है, और एक ही एंगल रह गया है एंगल PAE और एंगल DCP, तो ये दोनों एंगल भी इक्वल होगा क्योंकि दो ट्रायंगल का दो एंगल इक्वल है, that means तीसरा एंगल भी इक्वल होगा। तो हम लोग यहाँ पर नेक्स्ट लिख सकते हैं देयरफॉर एंड देखिए यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे angle PAE angle PAE is equal to angle DCP, angle PAE is equal to angle DCP। अब देखिए एंगल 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 सिमिलरिटी को यूज करके हम लोग बोल सकते हैं ये दो ट्रायंगल आपका सिमिलर है। Therefore therefore by angle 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 similarity, therefore by angle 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 similarity we can say that we can say that triangle AEP is similar to triangle is similar to triangle CDP। तो ये हो गया आपका रोमन वन का कंप्लीट सॉल्यूशन, और मेरे ख्याल से रोमन वन का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट रोमन टू को सॉल्व करते हैं। रोमन टू में यहाँ पर हम लोगों को शो करना है, देखिए triangle ABD is similar to triangle CBE, triangle ABD is similar to triangle CBE। अब ट्रायंगल ABD कहाँ पर है, देखिए ट्रायंगल ABD यहाँ पर है, triangle ABD is similar to triangle CBE, CBE ये ट्रायंगल, ये दोनों ट्रायंगल आपका सिमिलर हम लोगों को शो करना है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, देखिए हम लोग लिखेंगे in triangle in triangle ABD and triangle CBE. अब इन दोनों ट्रायंगल में देखिए, इन दोनों ट्रायंगल में एंगल बी आपका कॉमन एंगल है, एंगल बी आपका कॉमन एंगल है, तो यहां पर हम लोग लिखेंगे in triangle ABD and triangle CBE angle ABD is equal to angle CBE। यहां पर कैसे हम लोगों ने लिख लिया, क्योंकि angle B common angle, angle B दोनों ट्रायंगल में आपका कॉमन है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट एबीडी, एबीडी में देखिए एबीडी में एंगल डी आपका 90 डिग्री है और सीबीई में देखिए सीबीई में आपका एंगल ई 90 डिग्री है। That means यहां पर हम लोग नेक्स्ट बोल सकते हैं एबीडी में एंगल एडीबी और सीबीई में, सीबीई में angle CEB, angle CEB दोनों क्या है, दोनों आपका 90 डिग्री है। तो इन दोनों ट्रायंगल का दो एंगल इक्वल हो गया, तो बाकी जो एंगल रह गया है, बाकी कौन सा एंगल रह गया है, यहां पर रह गया है आपका एंगल ए और यहां पर रह गया है आपका एंगल सी, तो इन दोनों भी आपका इक्वल होंगे। तो नेक्स्ट हम लोग लिखेंगे and angle BAD is equal to angle is equal to angle BCE is equal to angle BCE. So therefore, therefore by angle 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 similarity, देखिए सारे सॉल्यूशन आसान है ना, therefore by angle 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 similarity solution आसान है, आप लोगों को ध्यान से समझना है। We can say that, मैं धीरे से समझा रहा हूं, we can say that triangle ABD is similar to triangle CBE। तो इतना तक आप कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। अभी यहाँ पर आप हम लोग रोमान 3 और रोमान 4 को सॉल्व करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट रोमान 3 को सॉल्व करते हैं। तो रोमान 3 में यहाँ पर हम लोगों को शो करना है triangle AEP is similar to triangle ADB। तो मैं यहाँ पर सॉल्यूशन शुरू करता हूँ। रोमान 3, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे in triangle AEP, AEP and triangle ADB। अब देखिए ट्रायंगल AEP, AEP मतलब ये ट्रायंगल, ADB, ADB ये ट्रायंगल, तो इन दोनों ट्रायंगल में देखिए एंगल ए आपका कॉमन है, तो पहले तो हम लोग कॉमन एंगल को लिख लेंगे। Angle EAP is equal to angle DAB, ये दोनों ट्रायंगल, दोनों ट्रायंगल में एंगल ए कॉमन है, तो ये एंगल ए आपका इक्वल हो जाएगा। यहां पर हम लोग लिखेंगे कॉमन एंगल, कॉमन एंगल। उसके बाद देखिए ट्रायंगल AEP में, देखिए AEP में ये एंगल आपका 90 डिग्री है और ADB में ये एंगल आपका 90 डिग्री है, ADB में ये एंगल 90 डिग्री है। तो नेक्स्ट हम लोग लिखेंगे angle AEP is equal to angle ADB is equal to 90 degree. तो इन दोनों ट्रायंगल का दो एंगल इक्वल हो गया, तो बाकी जो एंगल रह गया है वो एंगल भी आपका अपने आप इक्वल हो जाएगा। तो एंड, एंड यहाँ पर हम लोग कौन सा एंगल रह गया है, देखिए ई हो गया, ए हो गया, तो एंगल पी रह गया है, तो एंड एंगल APE और इस साइड में देखिए डी और ए हो गया तो बी रह गया है, is equal to angle D और ए हो गया तो बी रह गया है, is equal to angle A B D. So therefore, therefore by angle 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 similarity, by angle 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 similarity we can say that, we can say that triangle AEP is similar to triangle ADB। तो ये हो गया आपका रोमन 3 का कंप्लीट सॉल्यूशन। चलिए नेक्स्ट रोमन 4 को सॉल्व करते हैं। तो रोमन 4 में यहाँ पर हम लोगों को दिया गया है triangle PDC is similar to triangle BEC, यहाँ पर हम लोगों को शो करना है। तो अभी यहाँ पर हम लोग लिखेंगे in triangle, in triangle PDC and triangle BEC, in triangle PDC and triangle BEC। अब देखिए इन दोनों ट्रायंगल में देखिए सी एंगल कॉमन है, इन दोनों ट्रायंगल में आपका सी एंगल कॉमन है। तो पहले तो हम लोग लिखेंगे angle PCD is equal to angle BCE, यहाँ पर हम लोग ब्रैकेट में दे देंगे कॉमन एंगल, कॉमन एंगल। अब यहाँ पर पीडीसी ट्रायंगल में देखिए, पीडीसी ट्रायंगल में एंगल डी आपका 90 डिग्री है, एंगल डी आपका 90 डिग्री है, मतलब angle PDC is equal to, और बीईसी ट्रायंगल में, बीईसी ट्रायंगल में एंगल ई आपका 90 डिग्री है, तो is equal to angle BEC is equal to 90 degree. तो इन दोनों ट्रायंगल का दो एंगल इक्वल हो गया, हो गया, that means बाकी जो एंगल रह गया है वो भी इक्वल होगा। तो एंड कौन सा एंगल रह गया है, इस साइड में आपका डी रह गया है, तो and angle DPC is equal to, इस साइड में आपका सी हो गया, ई हो गया, बी रह गया है, एंड एंगल सीबीई, तो and angle DPC is equal to angle CPE, CBE. So therefore, therefore by angle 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 similarity we can say that, we can say that triangle PDC is similar to triangle BEC। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 7 का रोमन 4 का कंप्लीट सॉल्यूशन। और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 7 का रोमन 4 का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। देखिए कितना आसानी से हम लोगों ने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 को सॉल्व कर लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 को सॉल्व करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 में बोल रहे हैं देखिए E is a point on the side AD produced of a parallelogram ABCD and BE intersects CD at F। तो यहाँ पर हमारे पास एक पैरेललोग्राम दिया गया है ABCD और इस ABCD parallelogram का AD side को प्रोड्यूस करके एक पॉइंट E नाम दिया गया है। तो पहले तो यहाँ पर हम लोग फिगर को ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग एक पैरेललोग्राम ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने एक पैरेललोग्राम, यहाँ पर कुछ इस तरह से एक पैरेललोग्राम ड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पर नाम दे देते हैं, तो इसका नाम ए दे दिया, इसका नाम बी दे दिया, इसका नाम सी दे दिया और इस पॉइंट का नाम हम लोगों ने डी दे दिया। अब यहाँ पर क्वेश्चन में बोल रहा है देखिए एडी को यहाँ पर प्रोड्यूस्ड किया गया है, तो हम लोग कुछ प्रोड्यूस्ड कर लेते हैं। प्रोड्यूस्ड करके यहाँ पर जो पॉइंट है इस पॉइंट का नाम ई दे दिया। अभी यहाँ पर बी को ज्वाइन करना है तो बी को ज्वाइन कर लेते हैं। तो बी को यहाँ पर हम लोगों ने ज्वाइन कर लिया। अब बी देखिए जिस बी सी डी को जिस पॉइंट में इंटरसेक्ट कर रहा है, बी सी डी को जिस पॉइंट में इंटरसेक्ट कर रहा है, ये जो पॉइंट है इस पॉइंट का नाम को एफ दिया गया है, तो इस पॉइंट का नाम हम लोगों ने एफ दे दिया। तो यहाँ पर हम लोगों को शो करना है triangle ABE is similar to triangle CFB, triangle ABE is similar to triangle CFB। ये जो ट्रायंगल है ये triangle is similar to this triangle हम लोगों को शो करना है। आप कैसे शो करेंगे, तो यहाँ पर हम लोग चलिए सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे in triangle, in triangle ABE and triangle CFB, in triangle ABE and triangle CFB। अब देखिए फ्रेंड्स, पैरेललोग्राम का ऑपोजिट साइड, ऑपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं और ऑपोजिट एंगल्स भी इक्वल होते हैं। ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं मतलब angle A is equal to angle C होते हैं और angle B, angle B is equal to angle D होते हैं। तो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं, हम लोगों को क्या चाहिए देखिए, हम लोगों का A B E, A B E, A B E का तो ए बी ई का यहाँ पर हम लोग एंगल ए ले लेंगे और C B, C F B का, सी एफ बी का यहाँ पर हम लोग एंगल सी ले लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं in this two triangle angle A is equal to angle C, angle A is equal to angle C कैसे कह रहे हैं, angle A is equal to angle C हम लोग कह रहे हैं since opposite angles of a parallelogram are equal, so opposite angles of a parallelogram, opposite angles of parallelogram यहाँ पर हम लोग रीजन दे देंगे, ऑपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम यहाँ पर हम लोगों ने रीजन दे दिया। अभी यहाँ पर देखिए, अभी यहाँ पर ये जो बीसी साइड है, ये बीसी साइड एडी का पैरेलल है, बीसी साइड एडी का पैरेलल है। अब एडी को यहाँ पर एक्सटेंड करके हम लोगों ने एई बनाया है, तो बीसी अगर एडी का पैरेलल है तो बीसी एई का भी पैरेलल होगा, क्योंकि ए देखिए कुछ इस तरह से देखिए, अगर ये लाइन इस लाइन का पैरेलल है तो इस लाइन को अगर हम लोग एक्सटेंड करेंगे तो ये लाइन ये पूरा लाइन का भी पैरेलल होगा। तो ये कंसेप्ट यहाँ पर भी आ रहा है। तो अभी यहाँ पर हम लोग लिखेंगे as As BC parallel to AD और AE, as BC is parallel to AD और AE, सो आप सो देख के क्या लिखेंगे, देखिए ट्रांसवर्सल का कॉन्सेप्ट आएगा। ये दो लाइन पैरेलल है और ये एक ट्रांसवर्सल है, तो क्या होता है, ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होता है। दैट मींस ये angle, angle 1 is equal to angle 2 होता है और angle 3 is equal to angle 4 होता है। तो इस कॉन्सेप्ट को हम लोग यहाँ पर लगाएंगे। Since BC is parallel to AD और AE, सो एंगल AEB, देखिए सो एंगल AEB, ये एंगल इस, इसको आप ट्रांसवर्सल मान ले, BE को आप ट्रांसवर्सल मान ले, तो angle AEB is equal to angle CBF is equal to angle CBF। ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल दोनों क्या है, ऑपोजिट एंगल है ना, तो यहां पर हम लोग लिखेंगे so angle AEB is equal to angle CBF। Also, also, also देखिए angle ABE, angle AEB तो हम लोगों ने यहां पर शो कर लिया, angle AEB is equal to angle CBF। तो यहां पर देखिए इस दो ट्रायंगल, ट्रायंगल मैं यहां पर सेपरेट कर लेता हूं दोनों ट्रायंगल को। ट्रायंगल ABE एक ट्रायंगल है और दूसरा ट्रायंगल मैं एग्जैक्टली ड्रॉ नहीं कर रहा हूं, मैं यहाँ पर सेपरेट करके यहाँ पर अलग सा ही ड्रॉ कर रहा हूँ, जस्ट ट्रायंगल को सेपरेट कर रहा हूँ। Angle A equal to angle C यहाँ पर हम लोगों ने लिखा है, दूसरा angle E equal to angle B यहाँ पर लिखा है, angle E is equal to angle B यहाँ पर लिखा है। तो एक ही एंगल रह गया है, angle B is equal to angle F। अगर एक दो ट्रायंगल का दो एंगल इक्वल है तो जो एंगल रह गया वो ई एंगल भी आपका इक्वल होगा। तो ऑल्सो देखिए यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एंगल ए बी ई, कौन सा एंगल रह गया है, B angle is equal to, और इस साइड में सी हो गया, बी हो गया, एफ रह गया है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे एंगल सी एफ बी। अभी यहाँ पर एंगल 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 सिमिलरिटी का कंसेप्ट को यूज करके हम लोग बोल सकते हैं ये दो ट्रायंगल आपका सिमिलर है। तो therefore by angle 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 similarity, therefore by angle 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 similarity we can say triangle ABE is similar to triangle, triangle ABE is similar to triangle CFB। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 8 का कंप्लीट सॉल्यूशन। और मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 8 का कंप्लीट सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक अपना प्यारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर ले, इस वीडियो को अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कर ले। Thank you friends for watching this video.